So hello everyone and welcome back to Apni Kaksha. यार आज की वीडियो से हम शुरू करने वाले हैं integrals को। ये class 12th का सबसे बड़ा चैप्टर है, इसमें लिटरली बारह एक्सरसाइजेज है, उसके बाद एग्जाम्पलर अलग से है, ठीक है। तो हम इसके NCERT के लेक्चर्स करने वाले हैं। अभी छः लेक्चर्स आएंगे, ये पहला लेक्चर है, चैप्टर नंबर सेवन है हमारा। ये ऐसा पढ़ाऊंगा यार कि पूरा नंबर आ जाएंगे तुम्हारे। मेरे खुद सौ आए थे और अब तुम्हारे भी सौ आएंगे, ठीक है। ये मेरा फेवरेट टॉपिक है, तो यार अब बस इस टॉपिक को पढ़ने के बाद फोड़ देना। शुरू करते हैं बिना किसी देरी के। Let's begin integrals, ठीक है। देखो हम सबसे पहले हमने लिमिट्स एंड डेरिवेटिव्स पढ़ा, ठीक है। फिर कंटिन्यूटी डिफरेंशिएबिलिटी, एओडी, ये इलेवेंथ क्लास का था लिमिट्स एंड डेरिवेटिव्स। ये तीनों टॉपिक मिला के बनते हैं डिफरेंशियल कैलकुलस। अब फिर जो अब चैप्टर आने वाले हैं वो है integrals, integration भी कहते हैं इसको, एप्लीकेशन ऑफ integrals और डिफरेंशियल इक्वेशंस। इस पूरे समूह को हम कहते हैं इंटीग्रल कैलकुलस, ठीक है। अब कहाँ से शुरू हुआ integration? यार ग्यारहवीं में सीक्वेंस सीरीज पढ़ा था तुमने, वहाँ ये समेशन साइन देखने को मिला था। जैसे हम कहते थे समेशन एन की वैल्यू क्या होती थी, n n plus one upon two, कुछ कुछ याद आ रहा होगा तुम्हें, ठीक है। समेशन का मतलब क्या होता था? एडिशन, कंटिन्यूस एडिशन तो नहीं बट डिस्क्रीट एडिशन होती थी हमारी ये। यानी क्या मतलब पहली वैल्यू प्लस दूसरी वैल्यू। देखो यहाँ ये जाता था n is equal to zero से लेकर कोई नंबर सपोज करो हंड्रेड और अंदर कोई चीज़ है तो वो सौ चीज़ों का समेशन होगा हमारा, ठीक है। अब कैलकुलस में यार हम हर बार इंस्टेंटेनियस चेंज की बातें करते थे, जैसे कि अगर हम लिमिट्स को भी उठाए तो हम इंस्टेंटेनियस रेट ऑफ चेंज वो सब बात करते थे हम, ठीक है। तो फिर integration में भी हम क्या करेंगे, हर चीज़ कंटिन्यूस हो रही है तो जो हमारी एडिशन होगी, समेशन होगी, वो भी कंटिन्यूस होगी। जब यार ये साइन जो हमारा है समेशन का, धीरे धीरे जब ये डिस्क्रीट से कंटिन्यूस बनता है तो सिंबल कुछ कुछ बदल जाता है और ऐसा सिंबल बन जाता है, ठीक है। तो बेसिकली यार integration का मतलब होता है कंटिन्यूस समेशन, ठीक है। पूरे चैप्टर में तुम इसी सिंबल के बारे में पढ़ने वाले हो, इसी के साथ खेलने वाले हो, ठीक है। बात करते हैं यार integration होता क्या है। Integration होता है इनवर्स प्रोसेस ऑफ डिफरेंशिएशन, जो तुम पढ़ चुके हो पहले से, ठीक है। जैसे कि डिफरेंशिएशन क्या होती थी, d by d x of sine x क्या होता था हमारा, कॉस एक्स के बराबर होता था, राइट। तो integration का मतलब क्या होता है, अगर मैं कहता हूँ कॉस एक्स की integration, अभी के लिए ये और ये एक बारी के लिए भूल जाओ, बस मैं ये बोल रहा हूँ कि अगर साइन एक्स की डिफरेंशिएशन अगर मेरी कॉस एक्स होती है तो कॉस एक्स की integration मेरी होगी साइन एक्स, ठीक है। मतलब उल्टा हिसाब चल रहा है। अगर मैं कहता हूँ एक्स क्यूब की डिफरेंशिएशन होती है three x square, three x square की integration होगी मेरी एक्स क्यूब। क्या बात समझ आ रही है यार? ये आगे मैंने सी भी लगा रखा है, इसको एक सेकंड के लिए इग्नोर मारो, ठीक है। अब यार ये बात करते हैं, जैसे कि मैं डिफरेंशिएशन के लिए डी बाई डी एक्स का प्रयोग करता था, तो किसी भी चीज़ की डिफ्रेंसिएशन ऐसे होती थी, राइट। तो अगर मैं integration करना चाहता हूँ किसी भी चीज़ की, लेट से एक्स स्क्वायर, तो वो ऐसे होगी, एक साइन लगा दो आगे और आगे लिख दो डी एक्स। तो बेसिकली ये जो साइन है और जो ये डी एक्स है इसका हम यूज़ करते हैं, और डिफ्रेंसिएशन में हम डी बाई डी एक्स का यूज़ करते थे, ठीक है। वही यार एक और एग्जांपल लेते हैं, जैसे d by d x of tan x क्या होता है, सेक्स स्क्वायर एक्स। तो सेक्स स्क्वायर एक्स की integration मेरी होती है टेन एक्स, और आगे ये प्लस सी मैंने अभी बोला इग्नोर मारो, इसका हम कुछ देखते हैं, ठीक है। डिफ्रेंसिएशन में डी बाई डी एक्स को यूज़ करते हैं, अगेन फिर से बताता हूँ, और integration में हम इस चीज़ को यूज़ करते हैं। अब ज़रा यार इस सी की बात करते हैं, ये सी क्यों आ रहा है, मतलब किसी भी बार बार जब मैं इंटीग्रेशंस कर रहा हूँ, ये देखो इधर कर रहा हूँ integration, फिर इधर, फिर इधर, तो हर बार मेरा एक सी भी आ रहा है आंसर के साथ। इस सी की क्या सिग्निफिकेंस है, ज़रा यार ये एग्जाम्पल देखो। अगर मैं कहता हूँ एक्स स्क्वायर की डिफ्रेंसिएशन तो वो होती है टू एक्स, अगर मैं कहता हूँ एक्स स्क्वायर प्लस वन की डिफ्रेंसिएशन तो वो भी होती है टू एक्स, मैं कहता हूँ एक्स स्क्वायर प्लस दस हज़ार की डिफ्रेंसिएशन तो वो भी होती है टू एक्स। ऐसा क्यों? क्योंकि जो मेरे दस हज़ार है ये एक है, ये कॉन्स्टेंट्स है, और कॉन्स्टेंट्स की डिफरेंशिएशन मेरी क्या होती है, ज़ीरो होती है, ठीक है। तो क्या मैं इन जनरल ये कह सकता हूँ differentiation of x square plus a constant क्या होगा मेरा, two x plus zero, right. तो क्या मैं ये नहीं कह सकता कि टू एक्स की integration मेरी होगी x square plus c, right, क्योंकि एक डेफिनेट आंसर डेफिनेटली नहीं आ रहा है। अगर एक्स स्क्वायर की डिफरेंशिएशन टू एक्स है तो टू एक्स की integration एक्स स्क्वायर है, अगर एक्स स्क्वायर प्लस वन की डिफरेंशिएशन टू एक्स है तो टू एक्स की integration x square plus one भी हो सकती है, टू एक्स की integration एक्स स्क्वायर प्लस दस हज़ार भी हो सकती है, ठीक है। तो हम उसको जनरलाइज करके एक कांस्टेंट लिख देते हैं। तो हर बार जब भी तुम इंटीग्रेट करोगे, इनडेफिनेट integration करोगे, तो ये सी लगेगा। अब तुम बोलोगे ये इनडेफिनेट integration क्या है, थोड़ा बताता हूँ इसके बारे में। अब देखो, क्या मैं एक ये कह सकता हूँ कि एक function for example two x, यही हमने लिया था, कि integration करते हो तो मल्टीपल आंसर्स आते हैं, राइट, मल्टीपल आंसर देगा हम अगर एक फंक्शन की integration करेंगे। इसी वजह से हम इसको इनडेफिनेट integration भी कहते हैं, ठीक है। जैसे यही टू एक्स डी एक्स की integration x square plus c, ये एक्स स्क्वायर प्लस वन भी हो सकती थी, टू भी हो सकती थी, दस हज़ार भी हो सकती थी, x square minus one point three भी हो सकती थी। तो integration का ना ज़रा ज्योमेट्रिकल मीनिंग देखते हैं, ठीक है। इसका एक ज्योमेट्रिकल मीनिंग भी होता है हमारा integration का, इनडेफिनेट integration का। जो हम अभी पढ़ रहे हैं वो इनडेफिनेट integration है, जो हम बाद में पढ़ेंगे वो होगी डेफिनेट integration, ठीक है। ज़रा मुझे ये बताओ, मैं इसी क्वेश्चन की बात कर रहा था, टू एक्स डी एक्स, अगर मैं टू एक्स डी एक्स को इंटीग्रेट करता हूँ तो आंसर आता है एक्स स्क्वायर प्लस सी। तो मुझे ये बताओ, अगर मैं एक्स स्क्वायर को प्लॉट करूँगा ग्राफ पेपर पे तो कैसा ग्राफ बनेगा मेरा? ये ग्राफ है और यहाँ मेरा आ जाएगा एक्स स्क्वायर, राइट। पर अगर मैं ये बोलूँ एक्स स्क्वायर प्लस वन को प्लॉट करो तो क्या ग्राफ आएगा? वही सेम ग्राफ थोड़ा सा शिफ्ट हो जाएगा ऊपर, एक्स स्क्वायर प्लस टू थोड़ा और शिफ्ट हो जाएगा। तो अगर मेरा सी कोई भी वैल्यू ले सकता है तो क्या मैं ये कह सकता हूँ कि मेरे तो मल्टीपल ग्राफ्स बन जाएंगे?
जो एक दूसरे से पैरेलल होंगे, ठीक है। तो यार इस चीज़ को हम कहते हैं, अगर मेरे पास इनफाइनाइट ग्राफ्स है, ठीक है, इनफाइनाइट कर्व्स है जो एक दूसरे से पैरेलल है सारे के सारे, तो उसको मैं कह सकता हूँ फैमिली ऑफ कर्व्स, ठीक है। ये एक स्टेटमेंट होती है फैमिली ऑफ कर्व्स। अगर तुमने जेई पढ़ रखा है तो इलेवेंथ में भी तुमने कुछ कोनिक सेक्शन में ये सब किया होगा। अब generalise formula for integration, indefinite integration ज़रा देख लेते हैं। अभी हम एक्स स्क्वायर की बातें कर रहे थे, टेन एक्स की बातें कर रहे थे, अब करते हैं थोड़ा f x g x functions पे आते हैं, जिससे बच्चे थोड़ा सा घबराते हैं। अगर मैं ये बोलूँ कि किसी फंक्शन जी एक्स की integration मेरी होती है एफ एक्स, ठीक है, तो इसका ये मतलब होगा कि एफ एक्स की integration क्या होगी, जी एक्स होगी मेरी, राइट, प्लस अ कांस्टेंट। तो ये जो मैंने स्टेटमेंट लिखी थी यार कि एफ एक्स डी एक्स की integration हमारी जी एक्स प्लस सी होती है, अगर मेरी जी एक्स की डिफ्रेंसिएशन एफ एक्स है, तो इसमें कुछ कुछ पैरामीटर्स हैं, उनके बारे में बात करते हैं। देखो जब भी मैं कहता हूँ integration ऑफ अ फंक्शन, तो ये जो मेरा फंक्शन है ना, इसको हम बोलते हैं इंटीग्रैंड, जिसकी हम integration करने वाले हैं, ठीक है। यहाँ जो भी हमारा वेरिएबल लिखा होगा, हो सकता है ये डी टी लिखा होगा, हो सकता है ये डी थीटा लिखा होगा, हो सकता है ये डी वाई लिखा होगा, तो इसको हम कहते हैं वेरिएबल ऑफ integration, ठीक है। और ये जो हमारा प्यारा सा सिंबल है, इसको हम कहते हैं ऑपरेटर ऑफ integration, ऑपरेटर कह सकते हैं इसको सिर्फ। अब जो हमारा रिजल्ट आता है जी एक्स, मतलब एफ एक्स को integration करोगे तो कुछ ना कुछ तो आएगा ना, तो इसको हम कहते हैं primitive slash integral slash anti derivative. तो यार कई बार क्या होता है क्वेश्चन में ना एंटी डेरि ये प्रिमिटिव प्रिमिटिव यूज़ कर लेते हैं और बच्चों को इसका मीनिंग नहीं पता होता। तो बेसिकली कभी भी मैं कहता हूँ कि मान लो मैं कहता हूँ एक्स स्क्वायर का प्रिमिटिव बताओ, तो इसका मतलब होता है एक्स स्क्वायर की integration करके दिखा दो भाई, जो आंसर आएगा मेरा एक्स क्यूब बाई थ्री, ठीक है, ये होता है मेरा, तो ये होगा मेरा प्रिमिटिव। या इसको एंटी डेरिवेटिव इसलिए कहते हैं क्योंकि जी एक्स का डेरिवेटिव डिफरेंशिएशन है एफ एक्स, तो एंटी का मतलब ऑब्वियसली उसका ऑपोजिट, राइट। अब ये सी की तो हम बात कर ही चुके हैं, इसको हम कहते हैं कांस्टेंट ऑफ integration. Integration हमें पता है कि इनवर्स प्रोसेस ऑफ डिफरेंशिएशन होती है। थोड़ी NCERT देख लो, थोड़े बहुत फॉर्मूले देख लो। जैसे अगर तुम्हें याद हो इन सारे फॉर्मूले की जब हमने बात की थी, डेरिवेटिव वाली जो मेरी लिस्ट थी वो क्या कहती थी कि डी बाई डी एक्स कभी याद है तो मैं ये तो याद ही होगा, x raise to power n की वैल्यू कितनी आती थी, n x n minus one. ये तो बेसिक डिफरेंशिएशन है। अगर मैं कहता था d by d x of x तो आंसर आता था मेरा वन। अगर मैं कहता था d by d x of sine x तो मेरा आंसर आता था कॉज एक्स। तो अब हम सारी ना उल्टी चीज़ें करने वाले क्योंकि integration उल्टा होता है। मुझे ये बताओ d by d x of x raise to power n plus one upon n plus one कितना होगा, एन प्लस वन को बाहर निकाल लो क्योंकि कांस्टेंट है। अब x raise to power n plus one की डिफरेंशिएशन क्या है, n plus one x raise to power n plus one minus one, तो यानी मेरा आंसर आ गया एक्स एन, क्योंकि वो एन प्लस वन और n plus one cancel out हो जाएगा। तो ज़रा मुझे ये बताओ अगर इसकी differentiation x raise to power n है तो एक्स रेज टू पावर की integration क्या होती है, X raise to power n plus one upon n plus one. देखो यार ये ना काफ़ी ओरली तुम्हें याद होना चाहिए। जैसे कि अगर मैं तुमसे फटाफट पूछता था कि भाई मुझे डिफ्रेंसिएशन बताया x raise to power seven की, तो तू बोल देता था seven x raise to power six बड़े आराम से। तो ऐसे ही अगर मैं तुमसे एकदम फटाक से तुमसे पूछूं कि x raise to power eight की ज़रा मेरे को integration बता, तो तू बता देगा एक्स नाइन बाई नाइन। याद रखो यार, होता क्या है डिफ्रेंसिएशन में अगर x raise to power seven है तो ये सेवन जंप मार के इधर आ जाता था, हमारा आंसर आ जाता था seven x raise to power six. मेरी पावर एक कम हो जाती थी और जो मेरी पावर है वो आगे आ जाती थी। वेयर एज integration में क्या होता है, कोई भी अगर मेरे पास नंबर होता है जैसे x raise to power hundred, तो इसकी अगर integration करोगे तो आंसर क्या होगा, यहाँ ला दो प्लस वन और डिवाइड भी कर दो हंड्रेड प्लस वन से। क्या बात क्लियर है? सिमिलरली अगर मैं बोलूँ x raise to power forty three की integration बताओ यार, तो मेरा आंसर आएगा x raise to power forty four divided by forty four. आगे प्लस सी तो सब में आता ही है। क्या बात समझ आ रही है? पर्टिकुलरली इन्होंने क्या लिखा है कि एक्स की डिफ्रेंसिएशन वन होती थी, तो अगर मैं सिर्फ ये लिख दूँ ना कि डी एक्स, तो तुम बोलोगे इसका क्या आंसर होगा, मेरे को इंटीग्रेंड तो दे नहीं रखा, पर यार ये बेसिकली इसको हम ये लिख सकते हैं वन डी एक्स, है ना। तो वन की integration मेरी होती है एक्स, ठीक है, क्योंकि एक्स की डिफ्रेंसिएशन होती थी मेरी वन। तो इन जनरल कभी तुम्हें ये भी दे दे फोर डी एक्स निकालो, तो मेरा आंसर आ जाएगा फोर एक्स, क्योंकि फोर एक कॉन्स्टेंट है, कॉन्स्टेंट बाहर आ सकता है। अब ये जो कॉन्स्टेंट बाहर आ सकता है ये मैं प्रॉपर्टीज़ में बताता हूँ तुम्हें, ठीक है। D by d x of sine x कितना होता है, कॉज एक्स। तो कॉज एक्स की integration कितनी होगी, साइन एक्स प्लस सी। ये बातें तो हमने ऊपर भी की थी। मुझे बताओ d by d x of minus cos x कितना होता है, साइन एक्स। क्यों? क्योंकि d by d x of सिर्फ कॉज एक्स कितना होता था मेरा, माइनस साइन एक्स ना, तो अगर यहाँ माइनस लिख दूंगा तो प्लस हो जाएगा, तो इसलिए साइन एक्स की integration होती है मेरी माइनस कॉज एक्स। देखो सबसे बड़ा कन्फ्यूजन कहाँ क्रिएट होता है, क्योंकि साइन एक्स की जो डिफरेंशिएशन होती थी वो तो होती थी मेरी कॉज एक्स, ठीक है, पर जो साइन एक्स की integration होती है ना यार, वो होती है मेरी माइनस कॉज एक्स, तो इस प्लस सी। तो यार इसमें कभी गलती मत करना, बच्चे यूजुअली कंफ्यूज हो जाते हैं क्योंकि साइन तुम्हारा ना चेंज हो रहा है integration के टाइम। सिमिलरली कॉज एक्स की जब मैं डिफरेंशिएशन करता था तो आंसर आता था माइनस साइन एक्स, पर उसी ऑन द अदर हैंड अगर मैं कॉज एक्स की integration करूँगा तो आंसर आएगा प्लस साइन एक्स, ठीक है। बात समझ आ रही है, उल्टी हो रही है चीज़ें। अब देखो टैन एक्स की डिफरेंशिएशन होती थी मेरी सेक्स स्क्वायर एक्स, तो सेक्स स्क्वायर एक्स की integration कितनी होगी मेरी, टैन एक्स, राइट। और जो मेरी कॉट एक्स की डिफरेंशिएशन होती थी माइनस कोसेक स्क्वायर एक्स, तो माइनस कॉट एक्स की डिफरेंशिएशन हो गई कोसेक स्क्वायर एक्स, तो कोसेक स्क्वायर एक्स की integration क्या होगी, माइनस कॉट एक्स। सिमिलरली यार सारे फॉर्मूले सेक एक्स की डिफरेंशिएशन ये होती थी तो सेक एक्स टैन एक्स की integration ये हो गई, इसकी डिफरेंशिएशन ये होती थी तो इसकी ये हो गई। हमने फिर इनवर्स ट्रिगो की भी बातें की थी कुछ कुछ, वो हमने ट्वेल्थ में की थी, इलेवेंथ में नहीं। जैसे साइन इनवर्स एक्स की डिफरेंशिएशन हमने पढ़ी थी one upon one minus x square, तो ये काफ़ी अच्छा फॉर्मूला होता है मेरा कि integration of integration of under root one minus x square की वैल्यू होती है sine inverse x plus c, ठीक है।
ज़रा मुझे ये बताओ यार, इसका आंसर ना माइनस कॉज इनवर्स एक्स भी हो सकता है। क्यों? क्योंकि कॉज इनवर्स एक्स की जो डिफरेंशिएशन होती थी माइनस वाले की, वो यही होती है, क्योंकि नॉर्मल की माइनस होती थी, एक माइनस लगा दिया तो प्लस हो गया। तो तुम देख सकते हो इन दोनों की डिफरेंशिएशन सेम है, तो इसकी integration इन दोनों में से कुछ भी हो सकती है, ठीक है। अब टैन इनवर्स एक्स की डिफरेंशिएशन थी one upon one plus x square, तो one upon one plus x square की integration होगी मेरी tan inverse x plus a constant, ठीक है। सिमिलरली यार कॉट इनवर्स एक्स का भी सेम सीन है, सेक इनवर्स एक्स का सेम सीन है, कोसेक इनवर्स एक्स का ये वाला सीन है। अब आता है हमारा गोल्डन फॉर्मूला यार, हमारा सबसे प्यारा function e raise to power x. इसको कुछ होता ही नहीं है, इसकी डिफ्रेंसिएशन करो यार तो वापस ई एक्स दे देगा तुम्हें। इसकी integration अगर तुम करते हो ना तो सोचो आंसर क्या आता है, वही सेम ई एक्स, ऑब्वियसली कांस्टेंट आता है। तो काफ़ी कमाल का फंक्शन नहीं है, इसकी डिफ्रेंसिएशन करो, इसकी integration करो, आंसर मेरा ई एक्स ही आएगा। अब अगला फॉर्मूला देखो यार, मेरा d by d x of log x कितना होता था, वन अपॉन एक्स, ठीक है। तो मेरे वन अपॉन एक्स की जो integration है ना यार, वो होती है लॉग एक्स, ठीक है। अब यार तुम नोटिस करोगे यहाँ लॉग मॉड एक्स लिखा है, सिर्फ एक्स नहीं है, ये मॉड एक्स है। और यहाँ एक और चीज़ लिखी है कि differentiation of log of mod x one by x होता है। तो यार होता ये है कि लॉग एक्स की integration भी वन बाई एक्स होती थी और लॉग ऑफ मॉड एक्स की integration भी वन बाई एक्स होती थी। तो अगर हम जब भी इसकी integration करते हैं ना यार, तो हम लिखेंगे लॉग ऑफ मॉड एक्स, सिर्फ लॉग एक्स नहीं लिखेंगे। क्यों? क्योंकि मॉड एक्स में ये केस भी मेरा कवर हो रहा है, ठीक है। तो हमेशा ये मॉड लगाना याद रखना। बात समझ आ रही है इसमें तुम्हें? अब तुम यार ये सोचोगे यार कि वन बाय एक्स की जब हम integration कर रहे हैं तो हम इसको ये नहीं लिख सकते कि x raise to power minus one d x, right. और फिर इसको तुम यहाँ से फॉर्मूला लगा सकते हो, जो तुम्हारा एक्स एंड डी एक्स वाला फॉर्मूला था, यहाँ लगा दो, आंसर आ जाएगा। और वो तो लॉग मेरे को कहीं से नहीं लग रहा। एक चीज़ नोटिस करो, यहाँ अगर मैं डालता हूँ x raise to power minus one d x तो मेरा आंसर कितना आएगा? मेरा आंसर आएगा x raise to power minus one plus one, क्योंकि x raise to power n का फॉर्मूला क्या था, n plus one upon n plus one. अब कमाल क्या हो रहा है, ऊपर आ रहा है x raise to power zero upon zero, anything something upon zero, anything upon zero, it is not defined. तो क्लियरली ये चीज़ मुझे आंसर नहीं दे पा रहा है, तो यही है मेरा आंसर कि इसका आंसर होता है log log of mod x. अब ज़रा मुझे ये बताओ, a raise to power x की डिफ्रेंसिएशन क्या होती थी, a x into log a. तो जो हमारी a raise to power x की integration होती है वो होती है a x divided by log a, ठीक है, लॉग ए है ये प्लस सी। क्या बात समझ आ रही है? इन जनरल यार हर चीज़ में integration हमारा उल्टा ही है, कहीं डिफ्रेंसिएशन में मल्टीप्लाई हो रहा था तो यहाँ डिवाइड हो जाता है, वहाँ जो चीज़ प्लस थी वो यहाँ माइनस हो जाती है। देखो जैसे कि अगर ये एक फॉर्मूला मैंने लिख रखा है, ज़्यादा हाईफाई नहीं है, ढंग से देखना, A x plus b raise to power n की integration होती है a x plus b n plus one upon n plus one और ए से डिवाइड हो रहा है। यार मतलब ये है, अगर तुम्हें याद हो, अगर मैं बोलता था फिर से लिखते हैं एक्स सेवन की डिफरेंशिएशन क्या होती है, ज़रा जल्दी बताओ। एक्स सेवन की डिफरेंशिएशन होती है seven x raise to power six, right. पर अगर मैं तुम्हें ये बोल देता था, ज़रा मुझे ये बताओ d by d x of five x plus four raise to power ten, तो तुम इसकी डिफरेंशिएशन कैसे लिखते थे? तुम यहाँ लिखोगे टेन, फिर सेम चीज़ लिखोगे फाइव एक्स प्लस फोर, यहाँ लिखोगे नाइन, और फिर तुम चेन रूल से फाइव को भी मल्टीप्लाई करते थे, एक्स का कोफिशिएंट को मल्टीप्लाई करते थे। याद है तुम्हें? अगर मैं a x plus b raise to power n की डिफरेंशिएशन कहता था तो तुम्हारा आंसर आता था n into a x plus b n plus one n minus one into a, तो वहाँ ए मल्टीप्लाई हो रहा था। यहाँ तुम क्या करोगे, इसको एक तरीके से एक्स ट्रीट करो, अभी इसको x raise to power n he treat करो, और इसका आंसर हमारा होता था x n plus one upon n plus one. वो सेम चीज़ तुम्हें लिखनी है, देखो सेम काम हमने किया, बट एंड में एक्स का कोफिशिएंट हमने डिवाइड कर दिया, right. In all of the above integrations, अगर मेरा जो भी ये सारी integrals थी ना, अगर मैं मान लो कि एफ एक्स की integration मेरा कैपिटल एफ एक्स आ रहा है आंसर, तो f of a x plus b की जो मेरी integration होगी ना वो होगी यही सेम, इसको इंटीग्रेट कर दो, एक्स के कोफिशिएंट से डिवाइड कर दो, राइट। अब करते हैं यार कुछ क्वेश्चंस। अगेन एक्स सेवन की integration, ये तो बहुत बार बता चुका हूँ, seven plus one upon seven plus one, answer आ गया एक्स एट अपॉन एट। अब करते हैं integration इसकी, क्वेश्चन क्या दे रखा है, d x upon six minus five x. तो मुझे ये बताओ अभी के लिए ना डरो मत कि ये चीज़ दे रखी है, इससे पहले ये सॉल्व करो। डी एक्स अपॉन एक्स क्या होता है, वो मेरा होता है log x, log of mod x, ठीक है। अब कुछ नहीं करना, अगर d x upon six minus five x लिखा है तो सेम आंसर लिख दो लॉग ऑफ जो भी चीज़ है मेरी सिक्स माइनस फाइव एक्स, एक लीनियर फैक्टर है, ठीक है। अब क्या करो, एक्स के कोफिशिएंट जो है मेरा माइनस फाइव, इससे कर दो डिवाइड, ठीक है। क्वेश्चन खत्म, क्वेश्चन फिनिश। अगला क्वेश्चन यार अगर मैं लिखता हूँ cos four x d x, तो इसको कैसे करेंगे? तो सबसे पहले अपना याद करो फॉर्मूला, कॉस एक्स की integration क्या होती थी, साइन एक्स। क्यों? क्योंकि साइन एक्स की डिफरेंशिएशन होती थी कॉस एक्स। तो अगर मैं एक्स की जगह बस ये लिख दूँ cos of four x d x, तो इसका आंसर पता है क्या होगा, सेम वही लिखोगे तुम साइन एक्स, एक तो सी रह जाता है, देखो सी कभी रहना नहीं चाहिए, एग्जाम्स में आधा आधा नंबर काट लेते हैं सी का, इवन बोर्ड्स में। तो आंसर कितना आएगा हमारा, साइन फोर एक्स, ठीक है, प्लस सी, इसको बस डिवाइड कर दो साइन फोर एक्स को एक्स के कोफिशिएंट से। क्या बात समझ आ रही है यार? अब देखते हैं कुछ बेसिक प्रॉपर्टीज इनडेफिनेट integration की। जैसे कि अगर मैं कभी भी कहता हूँ k times f x d x, मतलब कि इसका आंसर हो जाएगा k into f x d x. एक छोटा सा एग्जाम्पल, अगर मैं कहता हूँ एक्स स्क्वायर की integration, ठीक है, तो इसका आंसर क्या आएगा, x raise to power two plus one upon two plus one, यानी कि x cube by three plus a constant, right. तो अगर मैं तुमसे ये बोलूँ कि सेवन एक्स स्क्वायर की integration करो, तो इसका आंसर क्या होगा, सेवन को तुम बाहर ला सकते हो और फिर एक्स स्क्वायर को आराम से मजे में इंटीग्रेट कर सकते हो। तो कभी भी अगर किसी भी integration में कांस्टेंट आ रहा है ना, तो तुम उसको आराम से बाहर ले सकते हो। सेम थिंग डिफरेंशिएशन में भी कर सकते थे, कॉन्स्टेंट्स को तुम बाहर ले सकते हो।
सेकेंड प्रॉपर्टी की तरफ बढ़ते हैं, वही सेम डिफरेंशिएशन वाली चीज़ है ये। अगर मैं कहता हूँ एक फंक्शन प्लस माइनस दूसरा फंक्शन की कलेक्टिव integration, तो इसको मैं अलग से लिख सकता हूँ पहले फंक्शन की integration प्लस माइनस दूसरे फंक्शन की integration. अगर तुम्हें याद हो कि मैं कहता था अगर डिफरेंशिएशन भी करता था, for example x square plus x raise to power ten की, तो इसको मैं अलग से डिफरेंशिएट डिफरेंशिएट कर सकता हूँ, एक्स स्क्वायर की डिफरेंशिएशन प्लस एक्स टेन की डिफरेंशिएशन, याद है? तो जो चीज़ें डिफरेंशिएशन में थी यार वो integration में भी फॉलो हो रही है, ये सारी चीज़ें बेसिक, ठीक है। अगर मेरा एफ एक्स जी एक्स के बराबर है, इसमें थोड़ा सा स्टार मार्क लगा लो, सब्जेक्ट मतलब पकड़ रहा है तुम्हारा ये। अगर एफ एक्स मेरा जी एक्स के बराबर है तो एफ एक्स की integration कितनी होगी, जी एक्स की integration प्लस अ कांस्टेंट। अब देखो अगर मैं कहता था कि एफ एक्स जी एक्स के बराबर है तो मैं ये ये लिख सकता था कि एफ एक्स की डिफरेंशिएशन भी जी एक्स की डिफरेंशिएशन के बराबर होगी। तो यार सेम केस मेरा integration के साथ भी होल्ड ट्रू करता है, पर इसके आगे भी एक कांस्टेंट आ जाता है, ठीक है। यार कुछ और अब बेसिक क्वेश्चंस करते हैं इन्हीं प्रॉपर्टीज़ को देख के, वन टू थ्री को देख के, ठीक है। तो पहला क्या था यार, पहला क्वेश्चन मेरा है x cube minus x upon x square. तुम बोलोगे अरे भाई साहब ये क्या दे दिया, इसका तो फॉर्मूला ही नहीं पढ़ा है तुमने। तो इसका यार कोई बड़ी बात नहीं है, तुम इसको सेपरेट आउट कर सकते हो। सबसे पहले तो इसको तुम ये लिख सकते हो, इसको लिख सकते हैं integration of x cube upon x square minus x upon x square d x. तो वो क्या बनेगा यार हमारा एक्स, क्योंकि ये कट के एक्स आ जाएगा, minus one upon x d x, ठीक है। इसके बाद मैंने तुम्हें क्या बताया था, एक फंक्शन प्लस माइनस दूसरे फंक्शन की integration हम ऐसे लिख सकते हैं, x d x minus one by x d x, ठीक है। अब मुझे बताओ एक्स डी एक्स की integration होती है x square plus two, x one plus one upon one plus one, और फिर वन बाय एक्स की integration होती है log mod x, direct formula, मैंने साइड में फॉर्मूले भी लिख रखे हैं तुम्हारे लिए, ठीक है। अगला क्वेश्चन करते हैं, one minus sine x upon cos square x. तुम बोलोगे अरे भाई साहब ये क्या दे दिया, अब ट्रिग्नोमेट्री भी डाल दी इसमें, कोई बात नहीं। अगेन इसको स्प्लिट करो, सबसे पहले तो इसको स्प्लिट आउट कर दो। ये तो बेसिक सेवन्थ क्लास का बेसिक है कि मैं a minus b upon c को लिख सकता हूँ a upon c minus b upon c, तो मैंने वही किया। अब तुम बोलोगे कि मैंने सेक्स स्क्वायर एक्स कैसे लिख दिया, तो मैंने वही किया फिर। तो उसके बाद क्या करेंगे यार हम, one upon cos square x को मैं लिख सकता हूँ सेक्स स्क्वायर एक्स, तो ये जो मेरी चीज़ है ये बन जाएगी सेक्स स्क्वायर एक्स के बराबर, और sine x upon cos square x को मैं लिख सकता हूँ sine x upon cos x into cos x, तो ये हो गया टैन एक्स, और ये कॉज एक्स ऊपर जाके बन गया सेक एक्स। ज़रा मुझे ये बताओ सेक्स स्क्वायर एक्स की integration होती है टैन एक्स, याद करो यार ये पूरा लिस्ट बना के दे रखी थी कि देखो यहाँ रहा मेरा सेक्स स्क्वायर एक्स की integration मेरी होती थी tan x, similarly sec x tan x की integration होती थी सेक एक्स, दूसरा हमारे पास वही था सेक एक्स टैन एक्स की integration हो गई सेक एक्स, साइड में लिख रखे हैं फॉर्मूले। अब अगला क्वेश्चन में मैंने स्टार मार्क लगा रखा है, यार ये थोड़ा अच्छा है, मतलब cbse लेवल के हिसाब से एक स्टार्टिंग में पढ़ाना थोड़ा अच्छा है, बट इवन then तुम्हें आना चाहिए, दिमाग शार्प होता है। मुझे ये बताओ इसको कैसे करेंगे यार, ये तो यार सेपरेट आउट भी नहीं होगा, या तो क्वेश्चन ये होता one plus x upon x square, तो मैं कर लेता, पहले इसको सेपरेट आउट करता फिर इसको सेपरेट आउट करता, है ना।
बट अब हम क्या करेंगे, हम करेंगे माइनस वन प्लस वन अपने मर्जी से ऐड और सब्ट्रैक्ट। ऐसा क्यों? और इसके बाद हम इसे सेपरेट आउट करेंगे ऐसे और ऐसे। देखो कर रखा है मैंने x square minus one upon x plus one, one upon x plus one. ज़रा मुझे बताओ a square minus b square हमने आठवीं क्लास में पढ़ा था, a plus b a minus b होता है। अब हमारा x plus one cancel out हो सकता है, तो ये बन जाएगा हमारा एक्स माइनस वन सिर्फ बचेगा। और मुझे बताओ integration of x plus one क्या होती है, divided by log mod x plus one. ऐसा क्यों? क्योंकि वन अपॉन एक्स की integration क्या होती थी, log x plus c, log mod x plus c. और one upon a x plus b की integration क्या होती थी, अगर जनरलाइज करा था हमने तो आंसर आया था लॉग ऑफ यही सेम चीज़, ठीक है, डिवाइडेड बाय एक्स का कोफिशिएंट प्लस सी। तो यहाँ तो एक्स का कोई कोफिशिएंट है ही नहीं, तो आंसर सीधा आ गया log log of mod x plus one. अब एक्स की integration x square by two, one की integration एक्स, ऐसा क्यों? एक्स एक्स को लिख सकते हैं x raise to power one, तो इसका आंसर आएगा x raise to power one plus one upon one plus one. अब यार अपना ना लास्ट क्वेश्चन करते हैं एक, जो हल्का सा मतलब तुम्हें इंडेफिनिट integration का थोड़ा सा और स्वाद आ जाएगा इसमें। NCERT का ही एग्जाम्पल है। क्वेश्चन दे रखा है find the anti derivative. Again देखो कौन सा शब्द यूज़ किया, एंटी डेरिवेटिव। इसका कुछ मतलब नहीं होता, इसका मतलब होता है इंटीग्रेट कर दो, ठीक है। एंटी डेरिवेटिव एफ मतलब जो मेरा एंटी डेरिवेटिव आएगा वो आएगा f of f of small f, मतलब इसकी हम डिफ्रेंसिएशन करेंगे तो ये आएगा हमारा। डिफाइंड बाय, मुझे फंक्शन दे रखा है f x equal to four x cube minus six, where capital F of zero is three. अब आधे बच्चे ना ये लैंग्वेज देख के छोड़ देते हैं, जबकि मुश्किल नहीं है। देखो मुझे ये बताओ, एफ एक्स मेरा ये दे रखा है और कैपिटल एफ ऑफ जीरो ये दे रखा है। ये कैपिटल एफ ऑफ जीरो क्या है? देखो क्लियरली मुझे पता है जब एंटी डेरिवेटिव है इसका एफ, तो क्या मतलब स्मॉल एफ एक्स की integration होती है कैपिटल एफ एक्स, बस इतनी सी चीज़ थी, ठीक है। तो मुझे ये बताओ इसकी integration कर दो ज़रा, कर दी। फोर एक्स क्यूब की integration क्या होगी? सबसे पहले तो इस फोर को हम बाहर ला सकते हैं जंप मार के, एक फोर बाहर आ गया। और एक्स क्यूब की integration क्या होती है, x raise to power three plus one upon three plus one, यानी कि फोर अपॉन फोर, राइट। फिर माइनस किया, अब देखो अलग से इंटीग्रेट कर सकते थे ना, मैंने बताया था f one plus f two की integration क्या होती है, integration of f one plus integration of f two, right. तो इसके बाद सिक्स की integration क्या होगी, सिक्स एक्स, क्योंकि देखो सिक्स डी एक्स को हम लिख सकते हैं सिक्स डी एक्स, और ये हमारा होता है सिर्फ एक्स, वन की integration x plus a constant, ये हमारा है कैपिटल एफ एक्स। ज़रा मुझे बताओ एफ ऑफ जीरो मुझे थ्री दे रखा है, कंडीशन दे रखी है, तो यहाँ जीरो डाल दो, यहाँ हर जगह जीरो डाल दो, डाल दिया। तो जीरो डालने के बाद ये चीज़ कट गई, ये चीज़ कट गई, सिर्फ सी बचा। तो इसका मतलब सी की वैल्यू मेरी आ रही है थ्री। तो मैं ये कह सकता हूँ कि जो मेरा एफ एक्स है ना, पहले क्या आया था मेरा एफ एक्स, ये आया था मेरा, जो क्या था x four minus six x plus c. मेरे पास सी मतलब डिफाइंड नहीं है कुछ, सी की वैल्यू तो कुछ भी हो सकती है, मैंने पहले ही बताया था एक दो दस हज़ार एक लाख कुछ भी। बट अब हमारी सी की एक डेफिनेट वैल्यू आ चुकी है, तो मुझे मेरा फंक्शन मिल चुका है। अच्छा क्वेश्चन था ना।
तो ठीक है यार, इसी के साथ हमारा पहला लेक्चर जो integration का है वो समाप्त होता है। अभी हमने सिर्फ बेसिक्स किए है, अभी हमने खरोचा है सिर्फ सरफेस, ठीक है। जो अगला लेक्चर है ना इंटीग्रेशन बाय सब्सटीट्यूशन, वो बहुत ही बढ़िया है, मतलब उससे तुम्हारा बेस बनेगा कि इंटीग्रेट करते कैसे है फंक्शंस को, और वो रियल integration है। ये तो अभी समझ लो कि हम बस शुरू कर रहे थे, ठीक है। तो अगली वीडियो में मिलते हैं, बाय बाय।